Hello Friends, कैसे हैं आप सब? बेटा ये लेक्चर मैं स्पेशली इस बात के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि मैं आपको बता सकूँ कि लेजर में क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है, क्योंकि लेजर में यदि आप देखेंगे एक डिसेंट साइज का क्वेश्चन यदि आ जाता है तो आपका आराम से डेढ़ दो घंटे एक क्वेश्चन में लग जाते हैं, अगर डिसेंट साइज है। छोटा साइज है तो भी एक घंटा आराम से आपको लग जाता है। जैसे आप देखेंगे क्वेश्चन वन, क्वेश्चन टू काफ़ी टाइम कंज्यूम करते हैं ये क्वेश्चन। आगे कुछ क्वेश्चन आप देखेंगे, जैसे क्वेश्चन एट आप देखिए, क्वेश्चन फाइव आप देखिए, आराम से आपको डेढ़ घंटा दो घंटा लग जाएगा। और उसके बाद यदि कहीं कोई गलती हो जाती है फिर तो और ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो क्या इतने बड़े-बड़े क्वेश्चंस करने की आवश्यकता है, क्या सारे क्वेश्चंस करने की आवश्यकता है? तो मैं आपको बता दूं बिल्कुल नहीं करने की आवश्यकता है। आप मगर तीन से चार क्वेश्चंस एटलीस्ट आप कर लीजिए जिसमें सारी वैरायटी कवर हो जानी चाहिए। तो अब कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसमें कि सारी वैरायटी कवर हो जाएगी, वो हमें देखने वाली बात है। तो क्वेश्चन वन एंड क्वेश्चन टू में तो आपकी सिंपल जनरल एंट्रीज को कैसे पोस्ट करते हैं वो हमने देखा है। उसके बाद, उसके बाद तीन और टॉपिक्स बचते हैं। कंपाउंड एंट्रीज को कैसे पोस्ट करते हैं, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं अलग लेक्चर में। एक क्वेश्चन ऐसा ले लीजिए जिसमें ये भी आ जाए। ओपनिंग एंट्रीज कैसे पोस्ट करते हैं वो भी आपको मालूम होना चाहिए, और ट्रायल बैलेंस एक प्रॉपर मैनर में कैसे बनाया जाता है वो भी आपको मालूम होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स एंड सेवन ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसमें ये सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं। क्या क्या? Simple entries, compound entries, opening entries, trial balance. ठीक है, तो इनको आप कवर कर लीजिए वन टू सिक्स सेवन। मैं आपको एक और क्वेश्चन करा दूंगा, that is six, तो उसमें सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी, उससे ज़्यादा आपको कुछ भी करने की आवश्यकता लेजर के अंदर नहीं है। ठीक है, चलो बाय बाय।